नमस्कार, मैं अबरारुल हक रहमानी, आप देख रहे हैं Next9news। maharashtra में सियासी संकट के बीच अब जो दोनों पुत्र हैं वो आपस में लड़ने लगे हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं आदित्य ठाकरे और eknath shinde के बेटे श्रीकांत शिंदे के। श्रीकांत शिंदे कल्याण से लोकसभा के सदस्य हैं और उन्होंने जिस तरीके से sanjay raut पर हमला बोला है और uddhav thackeray पर निशाना साधा है, इससे लगता है कि अब दोनों बेटे जो हैं वो उसकी कमान संभालने, संभाल रहे हैं लड़ाई की, ताकि आने वाले समय में भी उनको इस जगह पर बने रहने में कोई ना कोई मदद मिल सके। क्योंकि जिस तरीके की सियासत हो रही है maharashtra में इस वक्त, तो लगता है कि ये सियासत बड़ी लंबी चलेगी और ये लड़ाई भी उद्धव ठाकरे और eknath shinde के बीच जो है वो लंबी चलने वाली है। क्योंकि श्रीकांत शिंदे ने जिस तरीके से अपने पिता का समर्थन किया है, उनके समर्थन में जो बयान जारी किया है और sanjay raut पर जो है धारदार हमला बोला है, उन्होंने कहा कि sanjay raut जो धमकियां देते रहते आए दिन, उन धमकियों पर उन्हें विराम लगाना चाहिए, क्योंकि हम धमकियों से डरने वाले लोग नहीं हैं। हमने बाला साहब ठाकरे के विचार को लेकर के आगे बढ़ने का निर्णय लिया है और उस पर हमेशा खड़े उतरेंगे। जी हाँ, ये सारे बोल थे श्रीकांत शिंदे के। श्रीकांत शिंदे हालांकि डॉक्टर हैं पेशे से, लेकिन उन्होंने डॉक्टरी छोड़ राजनीति में आने का निर्णय लिया और सोलहवीं लोकसभा से वो लोकसभा में सदस्य भी हैं। लगातार वो ठाणे जिला में अपनी सक्रियता दिखाते रहते हैं, shivsena में उनकी एक मजबूत पकड़ है। लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर ये आ रही है सूत्रों के हवाले से कि वो अब भाजपा ज्वाइन कर सकते हैं। जी हाँ, ये खबर आ रही है कि भाजपा में वो जा सकते हैं और इस तरीके से देखा जाए तो eknath shinde को एक बड़ा झटका लग सकता है अपने पुत्र के द्वारा। जी हाँ, eknath shinde ने जिस तरीके से shivsena से बगावत कर अलग से एक गुट के साथ भाजपा के साथ गठबंधन किया है और अगर उनके पुत्र श्रीकांत शिंदे भाजपा ही में चले जाते तो कहीं ना कहीं उनका जो खेमा है उनको एक झटका जरूर लगेगा, क्योंकि आने वाले समय में जिस तरीके की राजनीति करनी है तो उन्हें किसी न किसी का साथ जरूर चाहिए। क्योंकि आदित्य ठाकरे जिस तरीके से उद्धव ठाकरे की विरासत को संभाल रहे हैं, निष्ठा यात्रा निकाल रहे हैं और जनता के बीच जा करके अपने, अ, विचारधारा रख रहे हैं, अपनी पार्टी की विचारधारा रख रहे हैं, तो इससे यह लगता है कि आने वाले समय में श्रीकांत शिंदे की भी जिम्मेदारी बढ़ने वाली है और उनको जो है ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। तभी eknath shinde जो है वो maharashtra की राजनीति में और ज़्यादा समय तक राजनीति कर पाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए next9news को। धन्यवाद।